नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल क्रिकेट के इस धर्म पे। आइए आज हम चर्चा करेंगे कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला टेस्ट मैच खेला जाएगा क्या रहेगा उसका PLAYING 11 और कौन करेंगे rohit sharma के साथ ओपनिंग। हाँ जी, kl rahul करेंगे या गिल करेंगे, शुभमन गिल करेंगे, कौन होंगे भारतीय कप्तान rohit sharma के साथ ओपनर। और अगर बात करें तो किनको मिलेगी PLAYING 11 में जगह, क्या वो गिल होंगे या, या होंगे वो सूर्य कुमार यादव, क्या वो खेलेंगे टेस्ट मैच, सूर्य कुमार यादव डेब्यू करेंगे नहीं करेंगे, इन पे चर्चा करेंगे। कौन होंगे हमारे विकेट कीपर, क्या शुभमन, अ, क्या kl rahul wicket keeping करेंगे या मिलेगा केएस भरत को मौका, तो इन सभी बातों पे हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आपको बताते चलें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला 9 से 13 फरवरी के बीच में नागपुर में खेला जाएगा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला टेस्ट मैच ये 9:30 बजे शुरू होगा। ऑस्ट्रेलिया ने साल 2004 के बाद से भारत में टेस्ट सीरीज नहीं जीती है। दोनों देशों के बीच भारतीय धरती पर टेस्ट सीरीज पूरे 6 साल बाद खेली जा रही है। आखिरी बार भारत में साल दो हज़ार चार में, सत्रह में खेली गई 4 मैचों की टेस्ट सीरीज में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को दो जीरो, दो एक से मात दी थी। rohit sharma की कप्तानी वाली टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 4 मैचों की टेस्ट सीरीज को हर हाल में जीतना चाहती है। कप्तान rohit sharma ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ नागपुर में होने वाले पहले टेस्ट मैच में अपनी बेस्ट PLAYING 11 उतारने वाले हैं और अपने बड़े खिलाड़ियों को भी वो कुर्बान करने से बाज नहीं आएंगे। तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में kl rahul के साथ विस्फोटक ओपनर की बात करें तो kl rahul अगर ओप-, ओपनिंग करते नजर आएंगे अपने विस्फोटक ओपनर और कप्तान rohit sharma के साथ। भारत की धरती पर rohit sharma बेहतरीन, बेहद, बेहद ही खतरनाक साबित होते हैं और ऐसे में वह पहले टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दोहरा शतक जड़ने का भी दम रखते हैं और अगर वो टिक कर खेल गए तो तेहरा शतक भी लगाने वाले बल-, बल्लेबा-, बल्लेबाज बन सकते हैं। तो rohit sharma और kl rahul की जोड़ी आपको ओपनिंग करते नजर आएगी और ये जोड़ी ऑस्ट्रेलिया के लिए काल भी बन सकती है। अगर ये दोनों टिक गए तो दोनों के पास टी ट्वेंटी का भी स्किल है और वनडे का भी स्किल है और ये लोग काफी खतरनाक गेंद-, बल्लेबाजी करने लग जाते हैं। और अगर बात करें मिडिल ऑर्डर का तो आपको 3 नंबर पे चेतेश्वर पुजारा खेलते नजर आएंगे और चौथे नंबर पे virat kohli, कप्तान किंग कोहली नजर आएंगे आपको 4 नंबर पे बल्लेबाजी करते। तो देखा जाए कि टॉप 4 जो बै-, बैटिंग ऑर्डर है काफी स्ट्रांग हो जाता है इंडिया का और यह ऑस्ट्रेलिया को पटखनी देने में बिल्कुल सक्षम है और बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया को ना, नाकों तने, नाकों तले चना चबाने को मजबूर कर देगी। 5वें नंबर की बात करें तो ये काफी ज्यादा, अ, कोच के लिए भी और कप्तान के लिए भी, अ, डिस्प्यूटेड है और ये यहाँ पे उनका सरदर्द बना हुआ है। तो 5वें नंबर पे वैसे देखा जाए तो अगर मौजूदा फॉर्म को अगर तरजीह दिया जाएगा तो शुभमन गिल आपको 5 नंबर पे बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। हाँ जी, आपको बताते चलें कि शुभमन गिल अभी हाल ही में श्रीलंका के खिलाफ दोहरा शतक जड़ा था और, अ, टी ट्वेंटी में भी उन्होंने, अ, एक शतक जड़ा है और इस तरह से उनको मौका मिलना तय है।
आगे अगर हम बात करें तो छह नंबर पे, छह नंबर पे आपको एक टेस्ट, बल, टेस्ट बल्लेबाज नजर, टेस्ट बैट्समैन प्रॉपर जो टेस्ट बैटिंग करते हैं वैसे विकेट कीपर बल्लेबाज आपको बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। अगर बात करें तो छठे नंबर पे आपको टेस्ट बैट्समैन के तौर पे आपको केएस भारत को मौका मिलेगा, क्योंकि भारतीय पीचें जो होती है वो टे-, वो स्पिनर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है और ऐसे में एक स्पेशलिस्ट विकेट कीपर रखना काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाता है। अगर कोई कैच, अगर इंपॉर्टेंट कैच ड्रॉप हो जाता है, कोई रन आउट मिस हो जाता है, तो ऐसे में मैच का पलड़ा उलट जाता है। तो ऐसा कोई जोखिम नहीं लेना चाहेगी और kl rahul से विकेट, विकेट कीपिंग करवाना नहीं चाहेगी कोई भी भारतीय टीम का मैनेजमेंट। आगे अगर बात करते हैं सातवें नंबर पे, तो सातवें नंबर पे, सातवें नंबर की अगर बात करें तो आपको एक ऑलराउंडर बल्लेबाज और स्पिनर नजर खे-, खेलते नजर आएंगे और वो होंगे रविंद्र जडेजा, अगर वो पूरी तरह से फिट हो जाते हैं तो। और उसके बाद रविंद्र, रविचंद्रन अश्विन आपको आठवें नंबर पे बल्लेबाजी करते दिखेंगे, जो कि इस, स्पिन, काफी अच्छे स्पिन गेंदबाजी कर रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया को अपने जाल में फंसा सकते हैं और वो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड के पास पहुंच चुके हैं। अगर नौवें नंबर की बात करें तो आपको इसमें अक्षर पटेल खेलते नजर आएंगे, क्योंकि उनकी बैटिंग भी काफी अच्छी होती है और अगर वो बैटिंग, अगर वो PLAYING 11 में जगह बना पाते हैं तो इंडिया की बैटिंग लाइनअप नौ नंबर तक चलेगी, जो कि काफी स्ट्रांग हो जाएगी और किसी भी टारगेट को ये चेज करने में सक्षम हो जाएगी। दसवें नंबर और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो यहाँ पे तेज गेंदबाज जो कि मोहम्मद सिराज, आप अभी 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 मैन ऑफ द सीरीज बने थे वो न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे में, और उनको टी ट्वेंटी में रेस्ट दिया गया था, तो मोहम्मद सिराज और उनका साथ देंगे ग्यारहवें नंबर पे मोहम्मद शमी। तो ये होने वाला है PLAYING 11 और ये PLAYING 11 मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया को बुरी तरह से, बुरी तरह से पराजित करने में सक्षम है। आज के लिए इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you very much.